असम में 28 लोगों को डिटेंशन सेंटर में भेजे जाने का मामला तूल पकड़ रहा है। कई लीडरान इसकी मुखालफत कर चुके हैं। इसी कड़ी में असम की इलाकाई पार्टी राइजोर दल के लीडर मनीरुज्जमा मुतासिर लोगों के घर पहुंचे। मनीरुज्जमा ने जानकारी दी कि जिन लोगों की भी डिटेंशन सेंटर में आ, जिन लोगों को भी डाला गया है वो सरासर गलत है, क्योंकि सबके पास इंडियन होने के दस्तावेज मौजूद हैं। उन्होंने सरकार से अपील की है कि सारे लोगों को जल्द से जल्द डिटेंशन सेंटर से बाहर निकाला जाए।
ये जो मुस्लिम कम्युनिटी को हैरास कर रहा है, एक आदमी सुफिया खातून, जबेदा खातून, एक आदमी detention camp पे भेज दिया, लेकिन देखिए उसका पिता माता भी सदस्य, हर परिवार सदस्य है, बीच में एक आदमी कैसे विदेशी हो सकता है? ये हम सरकार से सवाल करते हैं कि एक आदमी कैसे विदेशी हो सकता है जो उसका परिवार का हर नागरिक इंडियन है, हर नागरिक सदस्य है, बीच में किसी सुफिया खातून कैसे विदेशी हो सकता है? ये सवाल सरकार से हम पूछना चाहते हैं।
बरपेटा जिले के 28 लोगों को detention camp में डालने के बाद असम के विभिन्न जिलों से प्रतिक्रिया सामने आई। विभिन्न वर्गों के लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करते हुए कहा कि ये जो मुसलमानों पर एक खास तरह का अत्याचार देखा जा रहा है। वहीं देखा गया कि जो राइजर दल है, एक जो पार्टी है असम के, जो आंचलिक दल है, वहाँ के जो लीडर है वो पहुँचे हैं उन लोगों के घर में। ग्राउंड जीरो में देखा गया कि उन लोगों के जो घर वाले हैं उनके पास सभी जो दस्तावेज जो है, अ, इंडियन होने की वो मौजूद है। उसके बावजूद भी उन लोगों को detention camp में डाला गया। ये बहुत सोचने की बात हो चुकी है। और समय जो है detention camp में जो बीतती है वो बहुत दुखद होती है, क्योंकि कुछ समय जीवन के detention camp में चले जाते हैं। यही बात अभी असम के लोगों को नाराज बनाते जा रहे हैं, नाराजगी व्यक्त करते जा रहे हैं सभी लोग।